सांप की मृत्यु। कोष्ठक, चालाक और दुष्ट को चालाकी से ही मारना चाहिए। कोष्ठक समाप्त। एक वृक्ष के ऊपर एक कौवा घोंसला बनाकर अपनी पत्नी के साथ रहता था। दोनों में बड़ा प्रेम था, इसलिए दोनों बड़े सुख के साथ रहते थे। दोनों रोज खाने की खोज में साथ साथ उड़ते थे और खा पीकर फिर साथ साथ लौट आते थे। कुछ दिनों बाद कहीं से एक काला सांप आ गया। सांप भी वृक्ष की जड़ में बिल बनाकर रहने लगा। कौवी सांप को देखकर डर गई। उसने कौवे से कहा, सांप बड़े दुष्ट स्वभाव का होता है, न जाने ये कहाँ से आ गया। कौवे ने कौवी को ढांढस बंधाया। उसने कहा, घबराओ नहीं, ईश्वर रक्षक है। कुछ दिनों पश्चात कौवी ने अंडे दिए। अंडों से बच्चे निकले। बच्चे धीरे धीरे बड़े हुए, उछलने कूदने लगे। कौवा और कौवी दोनों बच्चों को बहुत प्यार करते थे। एक दिन बच्चों को घोंसले में छोड़कर दोनों भोजन की खोज में चले गए। सन्नाटा देखकर सांप बिल से बाहर निकला। वो धीरे धीरे वृक्ष पर चढ़ गया। उसने कौवे के घोंसले के पास जाकर उसके बच्चों को खा लिया और चुपके से वृक्ष से नीचे उतरकर अपने बिल में चला गया। कौवा और कौवी दोनों जब लौटे तो घोंसले में अपने बच्चों को न पाकर बड़े दुखी हुए। पृष्ठ बावन। उन्होंने आसपास की चिड़ियों से अपने बच्चों के संबंध में पूछताछ की, पर कोई कुछ भी नहीं बता सका। कौवा और कौवी करते तो क्या करते? दोनों रो धोकर शांत हो गए। कुछ दिनों पश्चात कौवे ने फिर अंडे दिए। अंडे से बच्चे निकले। बच्चे कुछ बड़े हुए, उछलने कूदने लगे। कौवा और कौवी ने परस्पर सलाह की, हमें अपने बच्चों को अकेला छोड़कर नहीं जाना चाहिए। दोनों में से एक को सदा घोंसले में रहना चाहिए। एक दिन कौवा भोजन की खोज में चला गया था। कौवी अपने बच्चों के पास घोंसले में थी। चारों ओर सन्नाटा था। सांप अपने बिल से बाहर निकला और धीरे धीरे वृक्ष के ऊपर चढ़ने लगा। कौवी ने सांप को देख लिया। वो ज़ोर ज़ोर से कांव कांव करने लगी, पर सांप के ऊपर कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ा। वो वृक्ष पर चढ़ता ही गया और घोंसले के पास जा पहुँचा। कौवी सहायता के लिए ज़ोर ज़ोर से पुकारने लगी, पर उसकी सहायता के लिए कोई भी उसके पास नहीं पहुँच सका। सांप पहले की तरह उसके बच्चों को खाकर वृक्ष के नीचे उतर गया।
कौवी करती तो क्या करती? सिर पीट पीट कर रोती ही रह गई। जब कौवा लौटा तो कौवी ने रो रो कर सांप के द्वारा बच्चों के खा जाने की बात सुनाई। कौवे की आँखों से भी आँसू निकल आए, पर उसने धैर्य से काम लिया। कौवी रो रही थी, विलाप कर रही थी। कौवा जी कड़ा करके कौवी को समझाने लगा। वो बोला, अब रो धोकर क्या करोगी? जो होना था, वो हो गया। जी कड़ा करो, धीरज धरो। पृष्ठ त्रेपन। कौवी रोती हुई बोली, सांप दो दो बार मेरे बच्चों को खा गया। अब मैं इस वृक्ष पर नहीं रहूँगी। चलो, किसी दूसरे वृक्ष पर चलें। कौआ बोला, इस वृक्ष पर मेरे पूर्वज रह चुके हैं। इसे छोड़ना ठीक नहीं है। धैर्य धरकर इसी वृक्ष पर रहो। मैं सांप को मारने का उपाय करूँगा। किंतु कौवे के बहुत समझाने पर भी कौवी बार बार यही कहती रही कि किसी दूसरे वृक्ष पर चलो। आखिर कौवे ने कहा, तुम मेरी बात नहीं मानती तो अड़ोस पड़ोस की चिड़ियों से पूछो। कौवे और कौवी ने जब अड़ोस पड़ोस की चिड़ियों से सलाह ली तो उन्होंने भी कहा, तुम दोनों को इसी वृक्ष पर रहना चाहिए। हम सभी मिलकर सांप का मुकाबला करेंगे। इतने पर भी कौवे के मन को शांति नहीं मिली। आखिर कौवा बोला, तुम्हें इस तरह संतोष नहीं होता तो चलो लोमड़ी मौसी के पास चलें। वो सबसे अधिक बुद्धिमान है। वो जो कुछ कहे, उसी के अनुसार हमें और तुम्हें काम करना चाहिए। कौवी लोमड़ी के पास जाने के लिए राज़ी हो गई। कौवी को लेकर कौवा लोमड़ी के पास गया। उसने लोमड़ी को सांप के द्वारा बच्चों के खा जाने की बात सुनाकर कहा, हम दोनों अब क्या करें? उसी वृक्ष पर रहें या उसे छोड़ दें? लोमड़ी सोचकर बोली, तुम दोनों कहीं मत जाओ, अपने घर में रहो। मैं तुम्हें एक ऐसा उपाय बता रही हूँ जिसके अनुसार काम करने से सांप को उसके पापों का दंड मिल जाएगा। पास के तालाब पर राजकुमारियाँ स्नान करने के लिए आती हैं। वे अपने गहने कपड़े उतार कर रख लेती हैं और स्नान करने के लिए पानी में घुस जाती हैं। पृष्ठ चौवन। कल सवेरे तुम दोनों वहीं पहुँच जाओ। राजकुमारियाँ जब अपने गहने रखकर पानी में घुसें तो तुम दोनों एक एक मोती की माला अपनी अपनी चोंच से उठाकर भाग चलो। इतने ज़ोर ज़ोर से बोलो कि नौकरों का ध्यान तुम दोनों की ओर खींच जाए। वे मोती की माला के लिए तुम्हारा पीछा करेंगे। तुम दोनों मोती की माला लेकर अपने वृक्ष पर लौट जाओ और मालाओं को सांप के बिल में डालकर अपने घोंसले में जा बैठो। फिर देखो क्या होता है।
कौवा और कौवी ने लोमड़ी की बात मान ली। दोनों ने दूसरे दिन वही किया जो लोमड़ी ने कहा था। दोनों कांव कांव करते हुए एक एक मोती की माला चोंच में उठाकर भाग चले। नौकरों ने उनका पीछा किया, पर वे दोनों वृक्ष के नीचे पहुंचकर मालाओं को सांप के बिल में डालकर अपने घोंसले में जा बैठे। नौकर भी पीछा करते हुए वृक्ष के नीचे पहुँचे। उन्होंने वृक्ष की जड़ में बिल में मोतियों की माला देखी। नौकर मोतियों की माला को निकालने के लिए बिल को खोदने लगे। सांप बिल के भीतर बैठा हुआ था। वो छेड़छाड़ को सहन नहीं कर सका। फुफकार मारता हुआ बाहर निकल पड़ा। नौकर पहले तो डरकर भाग खड़े हुए, फिर सबने मिलकर सांप का सामना किया। एक साथ बहुत से डंडे और तलवार पड़ने से सांप मर गया। कौवा और कौवी दोनों बड़े प्रसन्न हुए। उन्होंने लोमड़ी के पास जाकर उसे बहुत बहुत धन्यवाद दिया। लोमड़ी ने कहा, किसी भी दुष्ट से डरकर भागना नहीं चाहिए, बल्कि दुष्ट को दुष्टता से ही जीतने का प्रयत्न करना चाहिए। पृष्ठ पचपन।